करता है हमारा कि एक दैसे फॉप टू नबर एन बी एन ल्सिएमेंश तू फाइब दिया गया है एन लसीएम तू हन्डिया है तो फाइंड दप्रॉड़क्ट थिक आपको प्रॉडक्त गया थिक तो बहुत है स्मपल सा कुछ्छन है तो आप लिखे कि given number are A and B जो given number है वो A and B है and there and there HCF is 5 and जो हमारा LCM दिया है वो हमारा 200 है now we know that HCF into LCM is equal to product of numbers product of numbers and given numbers जो भी numbers दिये रहते है जो HCF है 5 LCM 200 माल लेते हैं A और B था तो A B तो इसलिए A B की जो value हो गई वो 1000 हो जाएगी ठीक है यह हमारा अन्स हो गया तो सुची कितना simple सा question था question number 10 तो आए देखते हैं question number 11 को question number 11 करता है the LCM of two numbers is 9 9 times of their LCF याने HCF का वो क्या है कि वो 9 times है तो करता है the sum of LCM and LCF is 500 तो करता है find the HCF okay कुछ ज्यादा खास नहीं तो आप अराम से भी इस कुछ आए तो आप बना सकते हैं अगर आप बनाना चाहें तो बहुत यह सिंपल से सवाल हैं तो कहता है कि लेट LCM is equal to B लेट कर जाते हैं and HCF is equal to A okay according to question according to question अब question की according हमको चलना पड़ेगा A equal to मान रहते हैं 9B के दिया ना कि जो हमारा LCM जो है वो HCF के 9 गुना है तो A equal to 9B okay चलिए and A plus B is equal to 500 okay इसको मानते equation first और इसको मानते equation second तो यहां लिखेंगे putting putting A equal to 9B in equation second we get ठीक है चलिए हैं क्योंकि यह की value दी गई है तो हो जागा A plus B equal to 500 है equation 2 इसमें लिखते हैं इसके value 9B plus B is equal to 500 तो हो जागा 10B is equal to 500 जागा 50 तो इसे लिख का value हो गया 50 it means its cf की जे value आ गई वह हमारी 50 आ जाएगी, ओके, तो यह हमारा answer हो गया, ठीके जी, तो I hope आपको वीडियो अच्छा लोगा वीडियो पसंदना है, तो please like करें, share करें and उन तक वीडियो को पहुचाएं, जिनको इस वीडियो की सरूरत है, and the product is इतना, तो find the LCM आपको ग्याद करना है, तो रिखेंगे, कि late the number B, A and B, ठीक है, numbers जो है, A and B है, according to question, according to question, अगर हम question के according चले, तो हमको पता है कि HCF into LCM is equal to A and B, LCM, HCF की value 18 दिये है, LCM की value नहीं दिये है, product अब दिया हुआ है, 12,960, तो इसलिए LCM की value हो जाएगी, 12,960 by 18, यदि आप इसको काट के देखें, तो 720 टाइमस में ही कर दिया आता है, तो हमारा जो LCM की value आगी, वो कितन आगी, 720, यही आपका answer हो गया, तो बहुत ही simple से सवाल है, आप चाहें तो इसे खुद भी बना सकते हैं, आएगे देखते हैं, question number 13 को, चले, question number 13 करता है, can two number have 15, as dear, as CF and 175, as the LCM, give region, क्या हो सकता है और नहीं हो सकता है, तो बहुत ही असान सा है, तो लिखेंगे, we know that, हम जान जानते हैं, we know that, HCF is always, always a factor of, a factor of LCM, यहने LCM, HCF जोता है, HCF का factor, बट यहां आप 15 देख पारे है, 170 का factor हो ही नहीं रहा है, तो यह मतलब यह number 13 से संभाव नहीं है, तो लिखेंगे, in this question, in this question, HCF is equal to 15, and LCM is equal to 175, तो यहां पर clearly पता चल दा है, कि जो 15 है, यहने 15 is not a factor of, factor of 175, ओके, तो इसी कारण हो गया है, कि तू नम्बर्स cannot have 15 as their LCF, and 175 as their LCM, ओके, तो यह चीज हमको क्या है, बताना था, तो यह हमारा, answer गया, तो यह, I hope आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो पसंदा है, तो प्लीज, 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 लाइक करें, शेयर करें, और चादर ज्यादर स्प्रेट करें, इस पीडियो, कोशन नमद 14 कहता है, कि find the largest four digit number, which when divides by four seven and 13, gives a remainder of three in each case, तो कहता है, कि एक चार दीज का आपको सबसे बड़ा नमबर ग्याद करना है, जिसको कि चार सब्से दिवाइट करने पर हर हाल में, जो है three remainder बचना चाहिए, तो ठीक है, बहुत सिंपल सा question है, सबसे पहले लिख लेंगे, four digits, four digits, greatest number, हम से एक पता है, चार रंग की सबसे बड़ी संख्या 9999 में होती है, ठीक है, LCM of four seven and 13 निका लेते हैं, तो पता है, सब अलग अलग नंबर है, तो सब को सिर्फ क्या किजिए, आप multiply कर देजिए, तो आएगा, three sixty four, okay, sorry, twenty eight and 13, three sixty four आएगा, okay, चलिए, तो हमको कहता है, कि greatest, greatest number of four digits divisible by four seven and 13, ठीक है, तो इसके हम क्या करेंगे, है, कि four digits के number में, इसका जो हमने multiply कर गया है, उससे हम क्या करेंगे, घटा देंगे, तो हमादा का 9828, और देखिए, लेकिन हाँ, एक कहता है, कि three, जो है, हमेशा, वो रिमेंडर बसना चाहिए, तो इसी के लिए क्या करेंगे हम, कि इस numbers में हम क्या करेंगे, three add कर देंगे, क्योंकि यह number four seven and 13 से divide हो जागा, लेकिन हमको three यह लाना है, यह हमारा answer हो गया, तो यह था हमारा question number 14, और हो आपको वीडियो अच्छा लगाँ, वीडियो पसंदा है, तो please like करें, share करें और वीडियो को उन तक share करें, जिनको वीडियो की जरूत है, तो आइए रखते है, question number 15 को, चलिए, question 15 करता है, find the least number, ठीक है, question नहीं करता है, find the least number, which should be added to 2497, so that the sum is exactly divisible by 5, 6, 4 and 3, ठीक है, तो करता है कि एक least number आपको याद करना है, जो कि हम 2497 में add करें, तो वो क्या हो, इसका जो sum हो, वो 5, 6, 4, 3 से क्या हो, divisible हो जाए, तो ऐसे numbers में हम सबसे पहले क्या करते हैं, कि LCM निकाल रहते हैं, LCM हो 5, 6, 4 and 3 का, ठीक है, तो अगर आप side में करके भी देखें, 5, 6, 4 and 3, तो 2 के table में 5, 3, 2, 3, चलिए, 3 के table में आजागा, 5, 1, 2, 1, है, तो हम दिखेंगे, 2 into 3 into 5 into 2, equal to 60, ओके, अब हम क्या करेंगे, 60 से हम क्या करेंगे, divisible कर देंगे, 2497 को, ओके, 4 times में 240, and, आपका 97 बच जाएगा, 1 times में लगाएंगे, 60, आपका बच गया, 37, ओके, तो याने हमारा जो remainder बचा है, हमारा जो remainder आया, वो आपका आया है, 37, तो इसलिए, जो हमारा required number भी होगा, वो 60 plus 37, is equal to 249, sorry, 97 है, ठीक है, क्योंकि रखे, अगर हम 5 से divisible करते हैं, ठीक है, तो यह भी कर दियागा, 6 divided करते हैं, 2400 हो जाता है, 4 से भी करेंगे तो कर दियाता है, और 3 से कर जाता है, यह हर हाल में आपका जो है, वो 93 क्या है, आपका बच जाएगा, ठीक है, तो इस परकार जो हमारा answer आजाएगा, 97, ओके, यह हमारा answer हो गया, अपर 16 करता है, कि find the greatest number, ठीक है, तो हमेशा reminder जो है, वो, जो है, same आना चाहिए, ठीक है, तो ऐसे question में सबसे पहले हम क्या करते हैं, इन सभी पृष्णों में, जो भी number दिया है, उसको अपने आप में ही क्या करना है, आपस में ही क्या करना है, सबसे पहले उसको जो है, आपको सबस्टैक करके देख लेना है, ठीक है, तो लिखना है, given number are 43, 91, and 183, सबसे पहले इन ही को आपस में हम क्या करेंगे, हम सबस्टैक कर लेंगे, ठीक है, तो 43, जैसे देखे 91, में से 43 कोई कर लेंगे, तो 48 आएगा, ठीक है, फिर 183 में हम क्या करेंगे, 91 घटा देंगे, 92 आएगा, फिर 183 में हम क्या करेंगे, 43 को घटा देंगे, 140 आएगा, जो है LCM कर लेंगे क्या लिख लेंगे HCF of 4892 and 140 सॉरी गर्टेस्ट नम्हों फाइंड करने हमको HCF आना पड़ेगा इन्हीं लोग को जो आपस में घटाएंगे उसी सुझे नमर प्राप तो गा उसी सब का ठीक है तो 48 का हम देखें है तूइंटू अब तूइन तूइंटू इन तूइंटू तूइंटू सु इन टू TR ृटे ऑके नइटी टूकर देखें तो आजगा तो इन तूइन तूइन इन्टु तुट्टी त्री ओके फिर आज़ेगा 140 की बात करें तो इन्टु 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 तू इन्टु फाइव इन्टु सैवन चलिए तो जो जो नंबर यहां आप हमको मिल रहा है उसको क्या करेंगे सबसे पहले करके देख लेंगे सॉर्य यह नहीं होगा कि जाने 2 & 2 तो हैने हो कर सकते हैं तो हमारा जो सीफ काया Wed हो आगया 2 into is equal to пор तो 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 हैंस इसी कारण जो हमारे नंबर जो हमको required चाहिए था वह हमारा आगया 4 तो या रखना है करें एस प्रस् Tib 맞 तुह हम राखने हैं नमबरस दिये हूं बत आपको जो नम्बर है वो दिया ही नहीं क्या है ना जी मेंडर के बारें कुछ कहा जा तो ऐसे प्रसणों में सबसे पहले जो भी प्रस्णों में नम्बर दिया हो उसे आपस में क्या करना है तो क्यों को गli herman dave गुक्र्षिंध नममब्र की कह लिए ग Eastern इस Pre- Vil कि डिवाइड किया जाए 20 25 35 and 40 से जिसमें इतना बचे मतलब यदि किसी नंबर को 20 से घटाएंगे तो 14 25 से घटाएंगे तो 19 35 से घटाएंगे तो 29 29 and 40 से घटाएंगे तो 34 आना चाहिए ठीक है ऐसे प्रसुन जब जब भी आपको दे तो बहुत यानि जैसे आपने इसके पिछली नंबर को बनाएं मिल्कुल सेम वैसा ही आपको बनाएंगे तो चलिए लिखेंगे कि लीविंग रदी मेंडर जो रिमेंडर बच रहा है वो क् 14, 19, 29 and 34 ओके बात भी इसमें दिया है कि इन इच केस प्रतिक बार में यही सब बच रहा है तो अब हम क्या करेंगे कि सबसे पहरे जो जो है जिस नंबर से जो निकला है उसको हम सब्सक्राइट करेंगे से 20 से हमको 14 मिला था 20 घटाने पर 14 आया तो मत इसका भी 6 आ रहा है लिखता आएं तो सिग सा रहा है इसका मतलब है यह जो नंबर से आपके दिये हूए है बिलकुल परसेक्ट दिय है तो भस आपको एंसस लाने और जो भी आपका जो सक लीघांटकर है देखें आप साइड में करके देख लें 20 25 35 & 40 5 के टेवल में सब कट रहें तो 5 के टेवल में आसान से रगा लेते हैं को ज्यादा जंजट नहीं 4 के टेवल में 1 5 7 & 2 चलिए तो LCM के तौर भी हम देखें तो हमारा आ जाता है 5 x 4 x 5 x 7 x 2 अब देखें हमारा जो नंबर से वह 1400 आया है बट हमको लिस्ट नंबर ग्याद करना है और यहां हम देख पा रहें कि सभी जो आपके रिमेंडर हैं उसके सभी के चो डिफरेंस से बोलगभग से में ते इसी लिख लेंगे हैं हैंस हैंस दा लीस्ट नंबर इस नंबर इस फोर्टीन हंटेड माइनस सिक्स इस इकल्स हो जाएगा 1394 यह हमारा अंसर हो जाएगा पहले हम समझ लेते हैं जब भी आपको स्मॉलेस्ट नंबर या लीस्ट नंबर फाइंड करने के तो आपको लसी हम निकालना है ठीक है इसके अलाब अगर बायचन समझ नहीं भी आ रहा है तो इस कोशन में एक चीज़ और दखें तो डिवीजिबल बाय यानि किसी नंबर को हमको डिवीजिबल करना है कितने से 28 से यह हम डिवीजिबल करते हैं तो एट रिमेंटर बज़ता है और 32 स यह है डिवीजर find करना है तो जिस कोशन में डिवीजर find करने के लिए तो समझ जहिए उस कोश्यन में आपको जो है वो ऐल्स हम find के लिए बोल रहा है ठीक है तो यह कैसे क television में ऐसा प्रश् Tibh और यहां जा कि जहां पर डिवीजिब दिया हो divided and find करने बोल रहा है तो समझ ज 28 and 32 as the year as the year respective as the year respective remainder 8 and 12 8 and 12 क्याने 28 के लिए 8 है and 32 के लिए 12 remainder है ठीक है चलिए अब क्या है सबसे पहले हम इन दोनों का प्रायम फेक्टराइजिशन कर देते हैं तो 2 into 2 into 7 वही 32 का यदि हम देखे तो 2 into 2 into 2 into 2 into 2 चेले अब इसका हम HCF की बात करते हैं सोरी LCM की बात करते हैं तो LCM पता है कि जो सबसे पहले जो common निकल रहा हो तो उस common में से एक एक उठा लेंगे ठीक ह बाकी जो नहीं भी निकल रहा है उसको भी कर लेते हैं इंटो 7 याने आजाएगा 32 इंटो 7 is equal to 224 बट यहाँ पर एक चीज बोल रहा है कि जो difference है वो respective है it means यदि हम क्या करें difference को उस number के साथ घटाएं तो दोनों का जो numbers होगा जो difference होगा वो same मिलेगा हमको तो लिख लेते हैं अब देच्चे कर लेते हैं difference of divisor and remainder ok difference of divisor and remainder ok तो यहाँ रखना है कि 28 में से हम 8 को करें तो 20 आ रहा and 32 में से हम 12 को घटा रहे हैं तो यहाँ पर भी हमारा क्या रहा है हमारा 20 आ रहा है ok चली आप देखिए आप क्या हो कि जब भी एक चीटाओ या रखना है कि जब भी किसी numbers में दिये गए जो numbers होंगे और दिये गए numbers का LCM हो ठीक है और जो divisor and remainder जो भी ऐसा question में आ रहे है तो उसको हम क्या करते हैं LCM के साथ इसके difference को हम घटा देते हैं जहां पर आपको smallest number find करने के लिए बोल रहा हो तो क्या करते हैं इसको इसको इन दोनों numbers के LCM के साथ हम क्या करते हैं इसको घटा देते हैं तो हमारा answers आ जाएगा तो लिख रहेंगे क्यों now required a smallest number now required a smallest number is equal to हो जाएगा 224 minus 12 120 is equal to 204 ओके तो ये था हमारा question number 18 चले इसको एक बार फिसे समझ लेते हैं इस question में करना था आपको smallest number find करना जिसों divide किया जा रहा है 28 and 32 से जिसके लिए remainder बच्चरा 8 and 12 तो हमने सबसे पहले क्या किया कि हमें पता था निया कि जब किसी number में हमें क्या हो कि divisor दिया हो क्या हो divisor दिया हो तो divisor छोटा होता है और ये बड़ा number निकालने कर रहा है लेकिन यहाँ पर लिखता है क्या आपको number find करना है तो हम HCF निकालते हैं यहाँ रखना है तो हमने क्या किया सबसे पहले उस number का जो number हमने दिया होगा था उसके हमने LCM निकाला LCM जो भी निकाला क्योंकि कहता है कि respectively है उसका remainder हमने remainder को घटा कर देख लिया अगर remainder दोनों से हम आएगा तो से हम क्या करते है LCM के साथ हम सबस्ट्रैक कर देते है और हमारे जो आएगा जो हमारा answer हो जागा यह जो number होंगे इन दोनों number से क्या होंगे smallest number होंगे जिसके लिए क्या है जो दिमेंटर है वो 8 बच्चे का आपको smallest number find करना है जब उसमें कहा है 17 increased किया जाता है तब वोड हो जाता है exactly divisible by both इससे हो इससे यहने को एक smallest number क्या आद करना है जिसमें कि यदि हम 17 को यदि हम add करते है तो यह दोनों number से क्या होता है divisible हो जाता है तो बिल्कुल वैसा ही question है जैसा कि आपने question number 18 बनाया है इसमें भी क्या smallest number आपको find करने बोल रहा है ठीक है तो smallest number जहाँ पे रहता है तो हम सभी को पता कि हम LCM find करते हैं और जहाँ पे आपको कहा दे कि गरे test number निकालना है तो आप हम क्या LCM find करते हैं तो चले और हाँ पिछली सभी वीडियो के लिंक आपको description में देखने को मिल जाएगी तो उसे आप ज़रूद चेक आउट करें यदि आपने question में 18 बनाओ तो ये question आपके लिए काफी ज़ादा easy हो जाएगा तो आईए देखते हैं तो लिखेंगे सबसे पहले कि गीवेन नंबर गीवेन नंबर आर 468 और 520 ओके गीवेन नंबर आर 520 ओके चलिए तो आप सबसे पहले का इसका हम देखते हैं चले 520 के अगर हम बात करें तो माज जाएगा टू इंटू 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 फाइव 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 एट ने सौरी यहां पे इंटू थर्टी ठीक अब हो गया चले तो हम लसीम की बात करता है सबसे पहले जो कॉमन है उसे कर लो जब उसके बात कॉमन वाला सारा काम हो जाएगा तो जो रिमैंडर बज जाए उसको कर लेना है तो इंटू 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 हो जाएगा ओके तो इतना अब कहा है कि हमें जो नमबर है वो दिया नहीं गया में find करना है जिसमें कहा गया कि 17 increase किया जाता है तो लीक लेंगे कि late the smallest required number smallest required number is equal to 17 x ठीक है अब according to questions आते हैं according to question अब question में कहा गया कि इस numbers में 17 बढ़ाया गया है तो यह जो number से वो इसके divisible के बराबर तो इन दोनों से divisible कौन से number है 4680 मतलब इस number से भी यह दोनों number का जो जिससे divisible हो रहा है यह क्या हो रहा है उसके बराबर यानि 4680 ओके तो इस 3 यह हमारा answer हो गया तो यह था हमारा question number 19 का solution 20 आपको कहता है कि find the greatest number और 4 of 4 digits ठीक है greatest number आपको find करना है जो कि 4 digits का हो और which is exactly जो क्या हो पुर्णतर divisible हो 15, 24 and 36 है यानि आपको कुछ ऐसे संखे ग्याद करनी है जो चार डिजिट की तो हो लेकिन 15, 24, 36 से पूरा divisible हो तो बहुत है simple सा question है आप इसे चाहे तो खुद भी बना सकते हैं लेकिन चलिए बनाते हैं तो लिखेंगे कि given number are 15, 24 and 36 है ठीक है इस numbers को हम लिख लेते हैं इसके बाद क्या है कि आप सबसे पहले क्या किजे आपको जहें greatest number find करने बोल रहा है तो 15 का हम देखते हैं करके prime factorization तो आ जागा 2 sorry 3 into 5 ओके 24 का हम देख लें तो लिख सकते हैं 3 into 2 into 2 into 2 ओके वह हैं 36 का हम देखें तो 3 into 3 into 2 into 2 ओके चलिए तो देखलते हैं यहाँ पर जो हमारा यहाँ पर जो इसी हम आ जाएगा वह माँ जाएगा 3 into 3 into 2 into 2 into 2 into 5 यानि आप पर हो जाएगा तीन तीया नौन नौन दुने थारा 36 भाताः तीन सो 60 यानि 360 जो है हमारा वो आ जाएगा अब कहता है 4 डीट का जो हमको the test now find करना है तृ लिखेंगे greatest four digit number greatest four digit number greatest four digit number हो जागा हमारा 9999 अब क्या है कि इसको करता है डिवाइड करने अब इसको क्या सब्सक्राइब देखते हैं क्या दिमेंटर बता है डिवाइडिंग 360 फ्रॉम 999 तो सो वी गेट 279 एज रिमेंडर तो यह दिए आप इसे करके भी देखिएंगे चितना ही आगा देखिए करके देख देते हैं 360 से 9999 हो गया तू टाइमस में लगाएंगे 720 आजएगा 279 फिर से नाइन फिर यह दि हम लगा दे एट टाइमस में इतनी सेवन टाइमस में तो तू फाइब टू जीरू यहां आप देख पा रहें क्या कि टू सेवेंटी नाइन जो है हमारा बोदी में रहा है तो मने लिख दिया 279 एज रिमेंडर नाव ठीक है नाव नाव क्या करते हैं हमें जो रिक्वाइड नंबर चाहिए ठीक है रिक्वाइड नंबर रिक्वाइड गिर्टेस्ट रिक्वाइड गिर्टेस्ट फोर डिजीट नंबर रिक्वाइड फोर डिजित नंबर विशेज एग्जाक्टली विशेज एग्जाक्टली डिवीजिबल बाई विशेज एग्जाक्टली डिवीजिबल बाई 15, 24, 36 याने हमको चार डीज का नंबर ग्याद करना है जो कि पूर्णता डिवीजिबल हो जाए इतना से लेकिन यह तुझी मैंटर आ रहा है एदि हम को इससे घटा दें तो यह जो नंबर हो जाएगा इन तीनों से पूरा डिवीजिबल हो जाएगा तो लिख लेंगे 9999 में से घटा देते हैं 279 को था हमारा जाएगा 9720 यही हमारा अंसर हो गया कि फाइंड लाज जेस्ट फोर डिजिट नंबर विच वें डिवाइट बाई फोर सेवन एंट इन टर्टिन उफ सरी मेंडर ऑफ ती इसकेस तो कहता है कि एक चार डिट के आपको सबसे बड़ा नंबर ग्याद करना है जिसको कि चार सत्रें तेसे डिवाइट करने पर हर हाल में जो है ठीडि दिवेंडर पशना चाहिए तो ठीक है बहुत सिंपल सा साज नौसो निन्यान में होती है ठीक है एल सी एम ऑफ फोर सेवन एंट थर्टे निकालते हैं तो पता है सब अलग अलग नंबर है तो सब को सिर्फ क्या किजिए आप मल्टिप्राइब कर दिए तो आएगा थी सिक्स्टी फोर्ट ओके और सागी ट्वेंटी एटें थर्ट इन साथ त्रिसिक्स्टी फोर आएगा ओके चलिए तो हमको कहता है कि ग्रेटेस्ट ग्रेटेस्ट नंबर ऑफ फोर डिजीट्स डिवीजिबल बाई फोर सेवन एंड थर्टी ठीक है तो इसके लिए कि फोर डिजीट्स के नंबर में इसका जो हमने मुल्टिप्लाय करके आया है उससे हम क्या करेंगे गटा देंगे तो हमाद आगा नाइन थाउसन एट हंड़ेट ट्वेंटी एट और देखिए लेकिन हाँ एक कहता है कि थि करेंगे तो इसके लिए क्या करेंगे हम की इस नंबस में क्या करेंगे टीकर देंगे कियए नंबर्ष पोर से में थर्टी से डिवाइड हो जागा देकर हम कि भी लाना है इसमेंदि दिया गे तो हम में 3 add कर देंगे तो हमारा आगा 9831 यह हमारा answer हो गया should be added to 2497 so that the sum is exactly divisible by 5, 6, 4 and 3 तो करता है कि एक list number आपको गयाद करना है जो कि हम 2497 में add करें तो वो क्या हो इसका जो sum हो वो 5, 6, 4, 3 से क्या हो divisible हो जाए तो ऐसे numbers में हम सबसे पहले क्या करते हैं कि LCM निकाल लाते हैं LCM ओ 5, 6, 4 and 3 का तो अगर आप side में करके भी देखें 5, 6, 4 and 3 तो 2 के table में 5, 3, 2, 3 चलिए 3 के table में आ जागा 5, 1, 2, 1 रहें दिखेंगे 2 into 3 into 5 into 2 equal to 60 ओके अब हम क्या करेंगे 60 से हम क्या करेंगे divisible कर देंगे हम 2497 को ओके 4 ताइमस में 240 एंड आपका 97 बच जाएगा 1 टाइमस में लगाएंगे 60 आपका बच गया 37 ओके तो याने हमारा जो रिमेंडर बचा है हमारा जो रिमेंडर आया वो आपका आया है 37 तो इसी लिए जो हमारा रिक्वाइड नंबर भी होगा वो 60 प्लस 37 विज एकल टू तू फॉर नाइन सॉरी 97 है ठीक है क्यों कि रहें अगर हम 5 से करते हैं ठीक है तो यह भी कर दियागा 6 करते हैं 2400 हो जाता है 4 से भी करने तो कर दिया आता है और 3 से कर जाता है और हर हाल में आपका जो है वह 93 क्या है आपका बच जाएगा ठीक है तो इस परकार जो हमारा आजएगा यह हमारा एंटी सायवर ओके यह हमारा एंस होगया तो यह ऐ होप आप वीडियो अच्छाँ का वीडियो पसंद आया तो प्लीज लाइक करें शेर करें तो यह था हमारा हुआ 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 है